नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे united nations के सेक्रेटरी जनरल पद के बारे में। António Guterres जो इस वक्त सेक्रेटरी जनरल हैं, उनको दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुन लिया गया है, निर्विरोध चुना गया है। लेकिन हम जानेंगे कि सेक्रेटरी जनरल का चुनाव कैसे होता है और ये पद की इंपॉर्टेंस क्या है और António Guterres का पहला कार्यकाल कैसा रहा और क्यों इन्हें फिर से सेक्रेटरी जनरल के पद पर चुना। 18 जून 2021 को António Guterres को सेकेंड टर्म के लिए री इलेक्ट कर लिया गया है UNSecretaryGeneral के पद के लिए। इनका पहला कार्यकाल शुरू हुआ था 2017 में और खत्म होगा दिसंबर 2021 में, और दूसरा कार्यकाल कब शुरू होगा? 1 जनवरी 2022 को। तो 6 महीने पहले ही चुनाव हो जाता है। और चुनाव कैसे हुआ है? मेनली सिक्योरिटी काउंसिल जब अप्रूव कर देती है तब ये चुनाव मान लिया जाता है कि जो व्यक्ति सिक्योरिटी काउंसिल का रिकमेंडेशन है वही चुनाव जीतेगा। तो देखिए, सिक्योरिटी काउंसिल ने रिकमेंडेशन अपना दे दिया है António Guterres के नाम पर। भारत ने अपना सपोर्ट António Guterres के पीछे दिया था। पिछले महीने भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जब यूनाइटेड स्टेट्स की यात्रा पर थे तब वो António Guterres से मिले भी थे यूएन हेडक्वार्टर पे, और उन्होंने ओपनली भारत की तरफ से गुतेरेस के री इलेक्शन के लिए सपोर्ट जाहिर किया था। और भारत के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएन में, इन्होंने भी António Guterres के री इलेक्शन का स्वागत किया है। लेकिन सेक्रेटरी जनरल का पद इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, united nations में 6 प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, उनमें से एक प्रिंसिपल ऑर्गन होता है united nations का सेक्रेटरिएट। सेक्रेटरी जनरल इसको हेड करते हैं, that is why he is called as secretary general. तो ये पद एक प्रकार से पूरे यूएन का चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का पद है। जितना भी डे टू डे वर्किंग्स होता है यूएन का, वो सेक्रेटरी जनरल की देखरेख में होता है। तो सेक्रेटरी जनरल को आप मान सकते हैं कि ये उस बड़े से यूएन नाम के जहाज के कैप्टन हैं। जो एक बड़ा सा जहाज है उसके अंदर बहुत सारे लोग काम करते हैं, कई डिपार्टमेंट्स हैं, लेकिन उसका जो कैप्टन है that is secretary general. तो UNSG भी इनको कई बार एब्रीविएट किया जाता है। सेक्रेटरी जनरल के पद का चुनाव, उनकी क्या जिम्मेदारियां होगी, ये सब बताया गया है यूएन चार्टर के चैप्टर 15 में, आर्टिकल 97 टू 101। तो किस्मत से आपको यूएन का एग्जाम नहीं देना है, upsc का देना है, इसलिए आपको वहां के आर्टिकल याद नहीं करने होंगे। मान लीजिए आप एक आईएफएस ऑफिसर बन जाते हैं, डिप्लोमेट बन जाते हैं, तो आपको भविष्य में इस यूएन चार्टर के भी सारे आर्टिकल्स को याद करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इनके इलेक्शन का प्रोसेस क्या है? देखो, सेक्रेटरी जनरल का जो अपॉइंटमेंट है वो कायदे से जनरल असेंबली के द्वारा किया जाता है। तो जनरल असेंबली में जिसमें सारे 193 मेंबर्स बैठते हैं वो चुनाव करते हैं, लेकिन असली चुनाव जो है वो सिक्योरिटी काउंसिल में होता है। सिक्योरिटी काउंसिल में कम सदस्य होते हैं, 15 सदस्य होते हैं। तो यहां पर जो रिकमेंडेशन आएगा सिक्योरिटी काउंसिल का, वही हमेशा जनरल असेंबली के द्वारा ओके कर दिया जाता है। लेकिन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या है कि जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं उनके पास वीटो अधिकार है, तो वो किसी भी नॉमिनी को वीटो कर सकते हैं। मान लो कि António Guterres यूएस को पसंद नहीं आते तो अभी यूएस वीटो कर सकता था। तो पांचों जो शक्तियां हैं, पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, इनका एक पेज पर होना, इनका एक मत होना बहुत जरूरी है सेक्रेटरी जनरल के पद के चुनाव के लिए। इसीलिए पिछले 75 सालों में यह देखा गया है कि जो भी सेक्रेटरी जनरल होता है वो कभी कोई बहुत फेमस व्यक्ति नहीं होगा, क्योंकि मोस्टली वो सभी कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट होते हैं। ठीक है, अब ये अंदर की बातें हैं जो लिखी नहीं जाती, लेकिन अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए इन बातों की कि सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो मोस्टली कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट्स होते हैं। और आप देखेंगे कि ऐसे ऐसे नाम आपको दिखेंगे सेक्रेटरी जनरल के पद के लोगों के जिनका नाम शायद आपने सेक्रेटरी जनरल बनने के पहले कभी नहीं सुना होगा। तो ये सब अपने आप में बहुत बड़े बड़े डिप्लोमेट्स थे, करियर ब्यूरोक्रेट्स थे, लेकिन ऐसा नहीं है कि मान लीजिए जैसे कोई यूनाइटेड स्टेट्स का प्रेसिडेंट कभी जाकर UN secretary general नहीं बनेगा, या फिर यूके का प्राइम मिनिस्टर कभी सेक्रेटरी जनरल नहीं बनेगा। कोई या तो अफ्रीकन या एशियन कंट्री आप देखेंगे, जैसे यू थांट है म्यांमार से, इनका सबसे लंबा कार्यकाल था, ये म्यांमार के थे, 11 साल का कार्यकाल था। कोफी अन्नान 10 साल का, इनके भी 2 टर्म थे। बैन की मून ने भी 2 टर्म पूरे किए। तो ये सब हो सकता है मंत्री रहे हों, कोई विदेश मंत्री रहा है, António Guterres पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, लेकिन बहुत फेमस पॉलिटिशियन कोई भी आपको देखने को मिलेगा नहीं। इस लिस्ट में आप देख पा रहे होंगे कि ज्यादातर सेक्रेटरी जनरल 2 कार्यकाल पूरे कर रहे हैं, सिवाय ब्यूट्रोस ब्यूट्रोस घाली के सभी ने 2 कार्यकाल पूरे किए हैं। तो जो भी सिटिंग सेक्रेटरी जनरल है उनके पास ये ऑप्शन होता है कि वो दूसरे टर्म के लिए खड़े हो सकते हैं, और अगर उन्हें मेंबर स्टेट सपोर्ट करें तो उनको सेकंड टर्म के लिए भी रीअपॉइंट किया जाता है। तो इससे पहले बैन की मून ने भी अपना सेकंड टर्म पूरा किया था और António Guterres भी अब अपना सेकंड टर्म पूरा करेंगे। अब खास बात यह है कि अभी तक कोई भी महिला सेक्रेटरी जनरल नहीं रही है यूएन के 75 सालों के इतिहास में, और क्योंकि अब गुतेरेस फिर से बन गए हैं सेक्रेटरी जनरल, तो अब 2026 से पहले कोई महिला इस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन को लीड नहीं करने वाली है। गुतेरेस इस संगठन के 9th secretary general हैं यूएन के, और 31 दिसंबर 2021 को इनका फर्स्ट टर्म, पहला कार्यकाल पूरा हो रहा है। इससे पहले ये पोर्चुगल के प्राइम मिनिस्टर थे और यूएन में भी इन्होंने बहुत समय काम किया है। 10 साल के लिए ये United Nations High Commissioner for Refugee भी रह चुके हैं। इस री इलेक्शन में António Guterres के सामने कोई भी कैंडिडेट नहीं खड़ा हुआ था, तो ये मानकर चल रहे थे सभी कि António Guterres री इलेक्ट हो जाएंगे आसानी से, क्योंकि अभी तक किसी देश ने या किसी भी गुट ने अपनी दावेदारी पेश नहीं करी थी, कोई भी व्यक्ति सामने नहीं आया था कि मैं सेक्रेटरी जनरल के लिए चुनाव लड़ना चाहूंगा। मार्च 2021 में गुतेरेस ने अपना विजन स्टेटमेंट सर्कुलेट किया था कि मेरे आने वाले 5 साल में नेक्स्ट टर्म में मेरे क्या गोल्स हैं, यूएन के लिए क्या गोल्स हैं। तो ये काफ़ी अच्छा विजन स्टेटमेंट है, इसके कुछ आपको मेन पॉइंट्स मैं अभी बता दूंगा हाईलाइट। इस बार के इलेक्शन की एक और खास बात ये रही कि पहली बार एक इनफॉर्मल इंटरैक्टिव डायलॉग हुआ था जनरल असेंबली हॉल में। इसका क्या मतलब है? देखिए, अभी तक जब जो भी इलेक्शन का प्रोसेस है उसमें केवल यूएन के जो मेंबर्स हैं, 193 कंट्रीज हैं, उनको शामिल किया जाता था। पहली बार सिविल सोसाइटी रिप्रेजेंटेटिव्स से भी डिस्कशन डिस्कशन किया गया, चर्चा करी गई, उनको इनवाइट किया गया कि सेक्रेटरी जनरल के लिए किसको चुनना चाहिए, उनके क्या गोल्स होने चाहिए, क्या विजन स्टेटमेंट होना चाहिए। तो गुतेरेस ने भी इन लोगों से इंटरेक्ट किया, अपने विजन के बारे में बताया। तो पहली बार यहाँ पर UNSecretaryGeneral के चुनाव में ट्रांसपेरेंसी और इंक्लूसिविटी लाने की कोशिश करी गई है।
यूएन मेंबर्स के अलावा दूसरे लोगों को शामिल करके। प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सेक्रेटरी जनरल को शपथ कौन दिलवाता है। तो देखिए, यूएन जनरल असेंबली के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो सेक्रेटरी जनरल को शपथ दिलाते हैं अपने पद की। तो सेवेंटी फिफ्थ सेशन के जो प्रेसिडेंट हैं वोल्कान बोस्कीर, ये कौन से देश के हैं? तुर्की के, ठीक है। तो एक साल के लिए चुनाव होता है प्रेसिडेंट के पद का, तो तुर्की के वोल्कान बोस्कीर इस वक्त यूएन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट हैं, लेकिन अगले प्रेसिडेंट का चुनाव ऑलरेडी हो चुका है, तो मालदीव्स के अब्दुल्ला शाहिद ये बनेंगे अगले UNGA president, Abdulla Shahid from Maldives. लेकिन अभी वोल्कान बोस्कीर हैं, तो इन्होंने António Guterres को अपने पद की शपथ दिलवाई यूएन जनरल असेंबली हॉल में। अब António Guterres के पिछले पांच साल के कार्यकाल को अगर हम देखें तो इन्हें एक ब्रिज बिल्डर के रूप में देखा जाता है। ब्रिज बिल्डर का मतलब होता है कि ऐसा व्यक्ति जो दो अपोजिंग पार्टीज के बीच में भी बातचीत करवा सकता है। तो कई जगह जहां पर कॉन्फ्लिक्ट्स हो रही हैं, दुनिया में लड़ाइयां हो रही हैं, वहां पर उन्होंने मध्यस्थता करने की कोशिश करी है और उनके पर्सनैलिटी की ये बहुत अच्छी बात बताई जाती है कि ये किसी से भी बातचीत कर सकते हैं। तो चाहे भारत पाकिस्तान हो या कोई भी देश हो, सबके बीच में इन्होंने मध्यस्थता करवाने की या बातचीत शुरू करवाने की कोशिश जरूर करी थी। तो हमेशा सेक्रेटरी जनरल के पद पर आसीन व्यक्ति से ये पर्सनैलिटी ट्रेट एक्सपेक्टेड होता है, उनसे ये उम्मीद करी जाती है कि इस पद पर ऐसा ही व्यक्ति बैठे जो दो लोगों के बीच में सुलह करा सके, बातचीत शुरू करवा सके। और António Guterres इस मामले में कम से कम अपने पद पर परफेक्टली खरे उतरे हैं। गुतेरेस ने मई 2021 में जो अपना विजन स्टेटमेंट जारी किया था उसमें उन्होंने कई सारी एरियाज को बताया है जिसमें उनको काम करना है। तो कोविड नाइनटीन पैंडेमिक से संबंधित जो रिस्पॉन्स है वो इनका सबसे प्रमुख शॉर्ट टर्म गोल है। दूसरा गोल है इनका दुनिया में शांति और स्थिरता बनी रहे, सिक्योरिटी रहे। क्लाइमेट एक्शन को लेकर ये काफ़ी बातें करते रहते हैं, साढ़े चार साल से इन्होंने काफ़ी कुछ किया भी है क्लाइमेट के लिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को पूरा करना है इस दशक में, तो इसके लिए इस दशक को ये डेकेड ऑफ एक्शन बता रहे हैं। ह्यूमन राइट्स के बारे में काफ़ी कुछ कहा है इन्होंने। जेंडर इक्वालिटी, लोगों पर फोकस किया जाए, इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो सभी जनता पर, आदमी पर फोकस करें, औरत पर, मतलब समझ रहे हैं आप, इंसान पर फोकस करें। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, इसके लिए यूएन काम करे। मल्टीलैटरलिज्म और कॉमन एजेंडा बने, सभी देश आपस में एक कॉमन एजेंडा तय करें। ऐसा नहीं है कि वोटिंग हो रही है जिसमें एक पावर अलग वीटो कर रहा है, कई देश अलग वोटिंग कर रहे हैं। यूएन 2.0 के मुद्दे पर इन्होंने बात करी है ताकि united nations को रिचार्ज किया जा सके, एक नए रूप में आगे बढ़ाया जा सके आने वाले दशकों में। और जैसा कि मैंने आपको बताया, इनके पहले कार्यकाल का सबसे बड़ा अचीवमेंट ही यही है कि इन्होंने क्लाइमेट एक्शन पर काफ़ी ध्यान दिया है। पिछले सेक्रेटरी जनरल्स के कंपैरिजन में इन्होंने बहुत सीरियसली इस मुद्दे पर काम किया है, खास करके 2020-21 में। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। तो I hope आपको ये बेसिक जानकारी यूजफुल लगी होगी और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर सवाल आए तो गलत मत करना।
और वैसे भी यूएन के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना ही है आईआर में, तो अगर आप आईआर जैसे टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy के टॉप एजुकेटर्स से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। प्लस में आपको क्लासेस और अन्य कई फैसिलिटीज़ मिलेंगी, लेकिन आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल मेंटोर मिलेंगे जो आपको डे टू डे गाइड करेंगे, मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराएंगे। इन सभी कोर्सेज में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करते हैं वाइल अवेलिंग दिस सब्सक्रिप्शन, तो आपको ये प्राइसेस पे नहीं करनी होगी, ये वाली प्राइस आपको पे करनी है। अभी तेईस जून तक एक महा सब्सक्रिप्शन ऑफर चल रहा है जिसमें अगर आप जीएस और ऑप्शनल दोनों का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन लेते हैं, जिससे आपके पूरे सिलेबस की तैयारी हो जाएगी, तो उसमें आपको पच्चीस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जो केवल ट्वेंटी थर्ड तक वैलिड है, और एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट और मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ कर लेते हैं। तो आपको ये वाली प्राइसेस भी पे नहीं करनी होगी, इन पर भी आपको और टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो fifteen one fifty one thousand something rupees में आपको जीएस और ऑप्शनल दोनों की पूरी तैयारी आपकी हो जाएगी। एक साल का सब्सक्रिप्शन जिसमें आपको डेढ़ साल की वैलिडिटी मिल रही है, क्योंकि मेंस दो हज़ार बाईस या मेंस दो हज़ार तेईस तक की वैलिडिटी है, लेकिन ये वैलिडिटी अभी केवल कुछ दिनों के लिए लागू है, तेईस जून तक लागू है, उसके बाद ये नहीं रहने वाली है। आप इस कोर्स को ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं और इसके साथ प्रिंटेड जीएस बुक्स आपको फ्री मिलेंगी, तो आपको कहीं पर भी बुक्स खरीदने की भी अब आवश्यकता नहीं है, यानी कि आपको प्रिंटेड नोट्स वगैरह खरीदने की आवश्यकता नहीं है। हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक स्पेशल पर्सनल मेंटरिंग बैच भी बन रहा है जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इसमें लिमिटेड सीट्स हैं। तीन फ्री टेस्ट सीरीज चलती हैं Unacademy प्लेटफॉर्म पर, इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं यूजिंग माई कोड और अपने प्रीलिम्स के स्कोर को इंक्रीज कर सकते हैं। हर रविवार को ग्यारह बजे Unacademy Combat होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है। इसमें हिस्सा लेकर आप फ्री सब्सक्रिप्शंस ले सकते हैं, स्कॉलरशिप मिल जाएगी आपको अगर आप अच्छी रैंक लेकर आते हैं। Thank you very much for watching this. Have a great day and please subscribe to Pathfinder.